इंसानी दिमाग, प्रकृती द्वारब मनाई गई दुनिया की सबसे जड़ील और तेज मचली यही वो अंग है जो इंसानों को जानवरों से अलग करता है पर क्या आप यह जानते हैं कि दिमाग के खुद के कुछ डरावने रहसे हैं आई लिजाने क्या आप दिख रहे हैं फैक्ट जिनी नमबर एक आपके दिमाग के सेल कैनिबल यानि कि नर्भुक्षी होते हैं आपका दिमाग शरीर की करीब 20-25 प्रतिशत उरजर समाल करता हैं और सदेव हुका रहता है अगर आपका पिट भरा ना हो और शरीर में परियापत उर्जर ना बन रही हो तो दिमाग उर्जर के लिए अपने ही अंदर के सेल सो खाने लगता है ज्यादा सुने से आपका दिमाग पागल हो सकता है ज्यादा सुने से आपके दिमाग जल्दी बुड़ा होता है नमबर तीन, आपका देमाग कभी भी भ्रह्म पैदा कर सकता है देमाग के अंदर ऐसे केमिकल्स मौजूज होते हैं जो कि आपको उन चीज़ों को भी दिखाने और महसुस कराने की शमता रखते हैं जो वहाँ है ही नहीं इन केमिकल्स को इनसान अलग अलग तरीकी के ड्रग्स लेकर उत्तेजित कर सकता है और कभी का बार ये केमिकल्स खुद ही अक्टिवेट हो जाते हैं जैसे की कभी का बार नीम से उठने के समय आपको एक देम असली दिखने वाले सपने आते हैं नमबर चार जो भी आपको आखों से दिख रहा है वो असली दुनिया नहीं है आखों के बर्दे पर पढ़ने वाली रोशनी दो आयमी यानि टू-डाइमेशनल होती है और हम रहते हैं तीन आयमी यानि थी डाइमेशनल दुनिया में तो दिमाग आखों से मिल रही इन टू-डाइमेशनल पिक्चरों को अंदादे से तीन आयम में बदल देता है और फिर आपको दिखाता है यानि कि जो भी आपको दिख रहा है वो सिर्फ आखों का नहीं पर आपके दिमाग के दोरा पैदा किया गया भ्रह में इंसानी दिमाग में दर्द भावना भेज सकने के बाव जुद धिखुद अपने आपको दर्द से दूर ही रखता है नमबर छे, दिमाग बहुत ही मतलब यांग है खत्रा पैदा होने पर इंसान को छोड़ कर दिमाग पहले कुद अप्रा बचाओ करता है कोई मानसे कागात पढ़ने पर दिमाग उस वाक्य को ही अपने से मिटा देता है और उस वाक्य के साथ-साथ वो सारी यादे भी मिटा देता है जिससे लोगों में कभी गबार मेमोरी लॉस की घटना हो जाते है गहरी छूट लगने पर दिमाग अपने से ज़रूरी हिस्सों को चालू रखकर बाकियों को बंद कर देता है जिससे दिमाग चालू तो रहता है पर इंसान को मम में चला जाता है हर इंसान के लिए समय की तेजी उसके दिमाग पर नजभर करती है हमारे दिमाग अगर किसी चीज़ पर अपना ध्यान केंद्रित करने लगता है तो फिर उसके लिए समय जैसी वस्तू कोई माने नहीं रखती इसलिए तो आपको अच्छी लगने वाली चीजें करते वक्त आपको लगता है कि थोड़ी देर ही हुई है जबकि घंटे बीच चुके होते हैं और अच्छी ना लगने वाली चीजें मैं ऐसा लगता है कि कितने गंटे हो गए हैं जबकि हुए कुछ मिनिट ही होते हैं साथी साथ दिमाग को किसी चीज में मजा आने लगता है तो फिर वो अपना ध्यान कहीं और भटकने नहीं देता इन सब बातों से ये पता चलता है कि किसी का भी दिमाग उसके वश में नहीं है पर हम अपने दिमाग के वश में हैं पर अगर हम किसी तरीके से अपने दिमाग को काबू में पा लें तो दुनिया जी सकते हैं आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथी साथ ऐसे मसेज़ार वीडियो दिखने के लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूलें ये एकदम फ्री हैं बिरते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदा